Welcome to the second part of the explanation of the chapter The Cowardly Lion So if you are someone जिरोंने part 1 वीडियो नहीं देखा हैं तो आप जाएं part 1 वीडियो देखें आपको कहीं जाने की ज़रूत नहीं है आप description चेक करें आपको part 1 का link मिल जाएगा तो आप वहाँ से continue करना start करें What makes you a coward? asked Dorothy looking at the lion who was as big as small horse तो Dorothy पुछी lion से कि ऐसा क्या चीज है जो कि तुम्हें इतना डरपोग बना दिया It is mystery, replied the lion, lion बोला कि यह एक रहस्य है फिर बोला I suppose I was born the way और फिर बोला कि मैं इसी तरीगे से जन्म लिया था All the other animal in the forest except me to be brave For the lion is thought to be the king of beasts everywhere और बोला कि lion को हर जगा जंगल का राजा माना जाता था I learned that if I rode very loudly, every animal would get frightened and moved out of my way और फिर बोला कि जब मैं दाहारता था जोर से तो सारी जानवर डर जाते थे और सभी रास्ते से हट जाते थे If the elephant and the tiger and the bear had ever tried to fight with me I should have run away myself और फिर बोला कि जब भी कुछ हाथी या फिर tiger या फिर कोई भालू अगर मुझसे लड़ाई करने के लिया आता था तो मैं खुदी भाग जाता था और फिर ये लायन बुला कि मैं डर तो जाता था उन लोगों से लड़ाई करने में पर जब मैं दाहार था तो जोर से तो सारे अनिमल्स डर जाते थे और भाग जाते थे और मुझे बहुत खुशे मिलते थी जब वह दोड़ कर भाग जाते थे तो और फिर जो वो पुतला था वो पुतला बोला कि जो तुम गिंग आफ बिस्ट हो मतलब कि तुम जंगल का राजा हो तुम्हें कावर्ड नहीं होना चाहिए डरपोक नहीं होना चाहिए यह सही बात नहीं है फिर बोला कि मुझे पता है कि मुझे डरपोक नहीं होना चाहिए विपिंग आ टियर फॉं मेरे लिए सबसे बहुत बुरा बात है और इसी कारण से मैं हमेशा बहुत दुखी रहता हूँ और फिर लायन बोला कि जब भी कोई खत्रा आता है तो मेरा पता नहीं दिल का धड़कन क्यों बढ़ जाता है फिर वो टीन वोड मैन बोला कि तुम्हें तो खुश होना चाहिए इससे ये पता चलता है कि तुम्हारे पास दिल है I have no heart so it cannot beat he finished sadly फिर टीन वोड मैन बोला कि मेरे पास तो दिल ही नहीं है इसलिए मेरा दिल नहीं धड़कता है Perhaps said the lion thoughtfully if I had no hurt I would not be coward फिर लायन बोला कि फिर भी अगर मेरे पास दिल नहीं रहता तो मैं कम से कम डरपोग तो नहीं रहता Have you no brains either? asked the scarecrow फिर जो वो पुथला था, scarecrow था वो पुछा कि क्या तुम्हारे पास दिमाग भी नहीं है I don't suppose I do I have never looked to see replied the lion तो फिर लायन बोलते कि हाँ हो सकता है मेरे पास दिमाग होगा मैने कभी अंदर तो जाग कर देखा नहीं है I am going to the great Oz to ask him to give me some brains remarked the scarecrow because my head is stubbed with strong और फिर वो जो पुथला था वो बोला कि मैं तो जा रहा हूँ Oz के पस wizard of Oz के पस मैं उनसे बोलूँगा कि मुझे दिमाग दीजिये scarecrow ये बोला और बोला है मुझे दिमाग इसलिए चाहिए क्योंकि मेरे जो दिमाग है उसमें भूसा बरा हुआ है I am going to ask him to give me a heart said the woodman फिर woodman बोला, teen woodman बोला कि मैं तो wizard of Oz से मांगूँगा कि मुझे एक heart देदे मुझे यही चाहिए बस I am going to ask him to send Toto and me back home added Dorothy फिर Dorothy बोलती है कि मैं तो wizard of Oz से मांगूँगी कि मुझे और टोटो को घर पहुचा दे बस Do you think Oz could give me courage ask the line ask the cowardly line फिर वो डरफोग सेर पूछता है कि क्या तुम्हें लगता है कि तुमारा यह जो wizard of Oz है जो magician है तो वो मुझे ताकत दे सकता है साहस दे सकता है just as easy he could give me brain said the scarecrow फिर जो पुतला था वो बला रहे यार तुम्हें देगा जैसे मुझे वो brain दे रहा है वैसे तुम्हें वो courage भी देगा और give me a heart said the teen woman और बला हाँ बिल्कुल जैसे वो मुझे hurt देगा वैसे ही तुम्हें वो brave देगा मतलब तुम्हें साहस देगा और send me back home said Dorothy पिर Dorothy भी बोली जैसे the wizard of oz मुझे घर पहुचाएंगे वैसे ही तुम्हें वो जरूर देंगे कुछ साहस then if you don't mind I will go with you said the lion for my life is simple unbearable without a bit of courage फिर वो lion बोला कि क्या मैं तुम लोग के साथ इस wizard of oz के पास जा सकता हूँ क्योंकि मैं इतना डर पोक हूँ कि और मेरा life ऐसे चल ही नहीं चल ही चलता ही नहीं यह ठीक से है मुझे कुछ courage चाहिए मुझे कुछ साहस चाहिए हिमत चाहिए you are welcome I am sure answer Dorothy for you will help to keep away the other wild beast और फिर Dorothy बोलती है कि अब तुमारे welcome है तुम चलो हमारे साथ और तुम मुझे और तुम हमको पता है कि तुम रास्ते में जो भी अगर कुछ खत्रा आएगा तो तुम मुझे बचाओगे सेर को कहती है और दोरोती बोली कि जो रास्ते में और भी जानवर आएंगे वो तुम से जरूर डर जाएंगे और फिर वो लाइन बोला कि हाँ वो सब तो हैं डरपोक पर मैं जो हूँ मैं ब्रेव नहीं बन सक रहा हूँ और एस लॉंग अज आइनो मैसेल्फ तो बी अ कावर्ड आइसल भी अनहाप्पी और फिर लाइन बोला कि जब तक मेरे दिल में ये रहेगा कि मैं डरपोक हूँ तब तक मैं खुश नहीं रह सकता और फिर ये जो ग्रूप है जिसमें की एक स्केर्ट्रो है एक टीन उड्मैन है और दोरोथी है टोटो है फिर लाइन भी जोईन हो गया और ये सब सब निकल गए विजर्ड आफ आज के पास जाने के लिए अब उसे माफ कर दिया है लाइन को और अब वो लाइन का बिस्ट फ्रेंड बन गया है और बाद में वो दोने अच्छे दोस्त बन गया है और फिर रास्ते में ऐसा कोई रुखावट नहीं आया फिर उन लोगों का उस दिन और फिर जो टीन उड्मेन था वो एक बैटल एक छोटे से कीड़ा रहता है तो उस कीड़े के ओपर चड़ गया यह टीन उड्मेन और फिर यह जो हुआ न तो टीन उड्मेन बहुत अनहपी हुआ क्योंकि जो टीन उड्मेन था वो कोशिश करता था कि जो भी लिविंग क्रियेचर है जो चीज जिन्दा हो है उस चीज को कभी हर्ट न करें अर फिर जब वो उस बैटल को मार दिया तो फिर वो रोने लगा और फिर जब वो रोने लगा तो उसका आसू जो है वो उसके जबडे पर जबड़ा दात हम लोग को वहां पर आसू चला गया और वहां पर जब उस तीन वोटमेन का वहां पर आसू गया तो उस जगह पर जग लग गया फिर दोरोथी ने उससे एक question पूछा तो वो कुछ आंसर ही नहीं दे रहा था वो कोशिश कर रहा था बोली नहीं पा रहा था क्योंकि उसका जो जबड़ा था उसमें जंक लग गया था फिर वो जो टीन उटमें था वो बहुत कोशिश क्या बोलने का कि मेरा जबड़ा है यहाँ पर जंक लग गया है मुझे यहाँ पर तेल दो ताकि मैं ठीक हो सको पर दोरोथी जो थी वो समझ ही नहीं पा रहे थी कि क्या कह रहा है पर जो पुतला था उसे समझ में आ गया था कि क्या प्रॉब्लम है फिर वो डोरोथी के जोले से निकाला उस तेल को और वो तेल उडमें के जोव में लगा दिया जबडे में और जैसे ही तेल लगा उसके जबडे में तो वो जो टीन उडमें था वो अच्छे से बोलने लगा और फिर जो टीन उडमें था वो बोला कि अब मैं बहुत जाद ध्यान दूंगा कि रास्ते में कुछ मुझ से हर्ट ना हो और फिर बोला कि अगर मैं कोई भी बैटल या फिर किसी चीज को अगर मार दू रास्ते में तो मैं फिर से रोने लगूंगा और crying rest my jaws and keep me from speaking और जब मैं रोता हूं तो मेरा जबड़ा है उसमें जंक लग जाता है और फिर मैं कुछ बोल नहीं पाता हूं this will sorry there after he walked very carefully उसके बाद वो जो टीन उड मैं था वो बहुत अच्छे से केरफूली चलने लगा रास्ते में with his eyes on the road when he saw a tiny little ant going by he stepped over it so as to not harm it तो वो जब देखा एक चेटी को तो बहुत अच्छे से उस से cross किया और कोशिश किया कि उस चेटी को किसी तरीकी का चोट न पहुंचे the teen old man knew very well that he had no heart and therefore he took great care never too cruel or unkind to any living creatures teen old man को पता था कि उसके पस दिल नहीं है पर उसे पता था कि किसी को हम बुरा नहीं करना चाहिए किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए और unkind नहीं होना चाहिए और हम लोग भी थो इंसान हैं ना हम लोग कोषिश करेंगे जो living creature है ना उसे नहीं हर्ट करें कोषिश करेंगे बहूत कोषिश करेंगे हम लोग CTA को बचाएंगे ठीक है मतलब अगर नीचे चीटी हो तो हम लोग अच्छे से देख कर चलेंगे ताकि उस चीटी को कुछ ना हो और जान के तो बिलकुल नहीं करना है ठीक है हम लोग सीखेंगे हम लोग भी सीखें इस टीनोट मैंसे की living creature को hurt नहीं करना चाहिए यू people with hurts he said have something to guide you and never do anything wrong और फिर वो बोला कि तो जिसके पास दिल है उसे मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ guide करना चाहता हूँ कि कभी किसी के साथ बुरा मत करना but I have no heart so I must be careful और बोला कि मेरे पास तो दिल ही नहीं है पर फिर भी मैं बहुत careful हूँ और फिर बोला कि जब मुझे यह wizard of odds जो जादूगर है और वो मुझे heart देगा तो फिर मैं इतना mind नहीं करूंगा so this was the whole story I hope आपको यह पूरा स्टोरी बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई जोगी और आप question answers बहुत अच्छे तरीके से याद कर लोगे और thank you so much यह chapter को सुननी के लिए कैसा लगा आपको आप मुझे comment करके जरूर बताएगा और अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किये तो चैनल को subscribe कीजिए और इस वीडियो को अपने friends के साथ भी share कीजिए ताकि वो भी अच्छे से बढ़ सके thank you मिलते हैं अब next वीडियो में